नमस्कार, ये है सहजन, जिसको कि शिग्रू या फिर ड्रमस्टिक भी कहा जाता है। संस्कृत में शिग्रू बोलते हैं और इंग्लिश में ड्रमस्टिक। इसके बहुत सारी चीज़ें आपने खाई होगी, जैसे कि सांभर में इसे खाया होगा, दाल में पकाकर खाया होगा, इसकी सब्जी बनाकर खाए होगे और इसके बहुत सारे फ़ायदे आपने सुने होंगे कि इसको लेने से शरीर में डायबिटीज़ कंट्रोल हो जाता है, जॉइंट पेन कंट्रोल हो जाता है और बहुत सारे फ़ायदे सुने होंगे। पर तीन ऐसी कंडीशंस है जिसमें अगर आप ये सब्जी खाएंगे तो ये आपके शरीर का सत्यानाश भी कर सकते हैं, या मुंबई के लैंग्वेज में बोले तो वाट लगा सकती है। तो वो तीन कौन सी कंडीशन है जिसमें आपको शिग्रू या फिर सहजन अवॉइड करना चाहिए, जानेंगे इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में। मेरा नाम है dr arun mishra, मैं आयुर्वेदिक एमडी डॉक्टर हूं और मुंबई में प्रैक्टिस करता हूं। और आज मैं बात कर रहा हूं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, ड्रमस्टिक सहजन के साइड इफेक्ट्स के बारे में। नंबर वन, इसको विदाही बोला गया है। तो पहला इसका साइड इफेक्ट है विदाही। आप में से ऐसे लोग जिनको शरीर में कहीं भी दाह होता है, जलन होता है, ठीक, खास करके एसिडिटी की तकलीफ होती है, बहुत ज़्यादा जलन होती है। आप में से ऐसे लोग जो बोलते हैं कि हाथ पैर में बहुत आग जैसे लगता है, गर्मी जैसे लगता है, बहुत जलन होती है। कई लोग बोलते हैं आंखों के अंदर बर्निंग सेंसेशन होती है, जिनका दिमाग बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, या जिनको पूरे के पूरे शरीर में कहीं भी गर्मी लगती है, जलन लगता है, आग होने जैसे लगता है, बार बार जो ठंडा पानी है वो हाथ पैर में डालने की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे टाइम पे इसकी सब्जी या फिर इसका सांबर, इसकी दाल खाना आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा है नहीं, क्योंकि ये और कई गुना ज़्यादा आपके शरीर में जलन बढ़ा देगा। विदाही इसका नेचर बोला है, तो विदाही मतलब जो जलन पैदा करने का काम करता है। तो ऐसे लोग जिनको जलन बहुत ज़्यादा होती है उनके लिए बिल्कुल भी अच्छा है नहीं। कंडीशन नंबर दो, आप में से ऐसे लोग जिनको कोई भी टाइप का ब्लीडिंग डिसऑर्डर है। ब्लीडिंग डिसऑर्डर मतलब अगर आपको शरीर में कहीं से भी खून निकलने की तकलीफ है, चाहे वो नाक से खून निकलने की तकलीफ हो, चाहे यूरिन से खून जाता हो, मल मार्ग में आप में से ऐसे लोग जिनको ब्लीडिंग पाइल्स की तकलीफ है कि मतलब पेट साफ होता है और साथ ही साथ पाइल्स हुआ है, वहाँ से खून जाने की तकलीफ है, ठीक, ऐसी कंडीशन में, या जिनको कभी भी ब्रेन में हेमरेज हुआ है, सिर में से जो बोलते हैं ना सिर की नसें, खून की नसें फट गई सिर की, ऐसे लोग, जिन लेडीज़ को, जिन महिलाओं को पीरियड्स आता है और पीरियड्स में बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होता है, बहुत ज़्यादा खून निकलने की तकलीफ होती है, या हैवी फ्लो होता है, जिनको चार चार छः छः आठ आठ जो पैड्स है वो एक एक दिन में चेंज करने पड़ते हैं, तो जिनका पीरियड बहुत लंबे समय तक चलता है कि छः दिन आठ दिन, कई लोगों को तो मतलब बीस बीस दिन तक ब्लीडिंग होते रहती है। तो किसी भी प्रकार का, चाहे वो नाक से खून आता हो, आंखों से खून आता हो, कान से ब्लीडिंग होती हो, अगर आपको शरीर में कहीं भी ब्लीडिंग होती है खून निकलती है, खून पतला करने की आपकी दवाइयाँ चालू है, तो ऐसी सारी कंडीशंस में ये जो सहजन है या शिगरू जो ड्रम स्टिक है वो आपको खाना अच्छा नहीं है। इसके इवन पत्ते वत्ते भी खाना आपके लिए अच्छे हैं नहीं, वो आपकी तकलीफ़ें बढ़ा देगा। और तीसरी कंडीशन, अगर आपको पित्त रिलेटेड कोई भी बीमारी है, क्योंकि ये पित्त का प्रकोप करता है। अब तीन चीज़ें होती हैं आयुर्वेद में, वात, पित्त, कफ, ठीक। तो उसमें से वात और कफ वालों के लिए बहुत अच्छा है। कफ वात रिलेटेड प्रॉब्लम मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको ठंडी बहुत ज़्यादा लगती है, ठंडी लगने के कारण आपको चाहे शरीर में सूजन आती हो, ठंडी लगने के कारण चाहे आपको जॉइंट्स पेन होता हो, या बहुत ही ज़्यादा ठंडी लग लग के शरीर में आपको डैंड्रफ हो रहा हो, कोई भी तकलीफ हो रही हो, तो वैसे में ये बहुत अच्छा काम करेगा। बट अगर आपको पित्त रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, खून के अंदर गर्मी है, गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, या फिर आप धूप में जाते हो तो आपकी तकलीफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, कुछ भी गर्म खा लिया, थोड़ी सी मिर्ची खा ली, खट्टा खा लिया, तो आपको एसिडिटी होने लग जाती है, जलन होने लग जाती है। या आप में से ऐसे लोग जिनको शरीर में बहुत ज़्यादा इन्फ्लामेशन होता है, सूजन आती है, वो भी गर्म आइटम खाने से। आप में से कई लोग बोलते होंगे कि थोड़ा भी गर्म खा लिया ना तो हमारा पूरा शरीर ऐसे लगता है जैसे कि गुब्बारे जैसे सूज गया। तो जिनको थोड़ा भी गर्म दवा, गर्म आइटम, गर्म खान पान या गर्म मौसम जिनको बर्दाश्त नहीं होता है, कि ठंडी वंडी में हमारा सब मस्त रहता है, पर जैसे ही गर्मी आ गई या अक्टूबर का महीना आ गया तो हाथ पैर से बहुत ज़्यादा पसीना जाना चालू हो जाता है, या बार बार छाले होने चालू हो जाते हैं मुंह पे, अल्सरेटिव कोलाइटिस जैसी तकलीफ़ है, या फिर क्रॉन्स डिजीज़ है जिसमें कि आपको लेटरिन से खून जाने की तकलीफ होने लग गई है। तो किसी भी कारण से अगर आपके शरीर में गर्मी बढ़ी हुई है, हीट बढ़ी हुई है, तो ऐसे में ये जो ड्रम स्टिक है, सहजन है, इसकी सब्जी खाना आपको अवॉइड करना चाहिए, आपके लिए अच्छा है नहीं। तो उसके बदले क्या करें? उसके बदले अगर आपने गलती से ये ज़्यादा खा भी लिया है सांभर में या कोई भी चीज़ में, सांभर में ज़्यादातर आपने इसको देखा होगा, तो उस टाइम पे इसको हीट ज़्यादा लग रही तो इसे अवॉइड कीजिए। और इसके बदले जो घी है, अगर आप इसके इफ़ेक्ट्स को कम करना चाहते हैं तो खाने में जो देसी गाय का घी होता है दो से तीन चम्मच वो ऐड कर सकते हैं। या फिर जो पम्पकिन मिलता है जिसको वाइट ऐश गार्ड भी बोलते हैं, कद्दू जो होता है जिसका अपना ये बनता है पेठा, जिन चीज़ का पेठा बनता है, ठीक, कुष्मांड संस्कृत में बोलते हैं, उसका अगर दो से तीन दिन या पाँच दिन तक आप हंड्रेड एम एल जूस निकाल के पीते हैं तो इसके हीट से या इसकी गर्मी के कारण जो भी तकलीफ आपके शरीर में आई है वो सेटल हो जाएगी। तो पित्त रिलेटेड प्रॉब्लम, शरीर में कहीं भी खून निकलना, जलन होना, ऐसे में ये अच्छा नहीं है। बट ठंडी रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, हार्ट की प्रॉब्लम हो, डैंड्रफ हो, जॉइंट पेन हो, डाइजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम हो, पेट में कीड़े हो रहे हो, सूजन आ रही हो, ठंडी रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो ये एक बहुत ही कमाल की चीज़ है जिसको डाइट में रखिए, कफवात में, पित्त में इसे अवॉइड कीजिए। तो ये तो था सहजन। और ऐसा कौन सी चीज़ों के साइड इफेक्ट्स के बारे में आप जानना चाहते हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है फ़ायदे बता दिए जाते हैं बट साइड इफेक्ट्स पता नहीं होता और कई लोग उसको फिर खा के तकलीफ उनको होती है। तो ऐसा और कौन सी चीज़ के बारे में डिटेल्स चाहते हैं कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। आपके कमेंट के आधार पे उस तरह की वीडियोस हम आपके लिए ज़रूर लेके आएंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।